हेलो फ्रेंड्स, ये CAUTONI Swastik का GT8 model है। सबसे पहले Instruments देखेंगे हम आज। ये 72 बाय 72 की साइज़ है। पीछे टर्मिनल्स है, ये टर्मिनल्स की कनेक्शन डायग्राम है। इस साइड में आपको मॉडल नंबर लिखा हुआ मिलेगा, पूरी पूरी डिटेल्स मिलेगी। ये प्रेजेंट वैल्यू है। Second one is set value, ये इंडिकेशन है अलार्म के लिए एंड रिले के लिए। रेड स्ट्रिप में ये GT8 model लिखा हुआ है। ये set value का बटन है, ये down arrow, up arrow and info key. So आज हम इसके अंदर देखेंगे कि set value कैसे करनी है चेंज और autotune मोड में कैसे डालना है इसको। सबसे पहले पावर ऑन करेंगे, बेसिक सब लिखा हुआ आएगा, जे टाइप सेंसर, उसकी जो भी प्रीसेट वैल्यू है, set value, temperature, model number, सब कुछ। अभी हम इसमें set value करेंगे, चेंज करना सीखेंगे। तो सेट की को प्रेस करेंगे, जैसे ही set value यहाँ पर set value लिखा हुआ आएगा और ये ब्लिंक होना स्टार्ट करेगा। अप एरो की से टेम्परेचर को हम चेंज करेंगे, 100, 200 जो भी करना है वो। अगर आप ज़्यादा चेंज करना चाहते हो तो आप इन्फो की को एज अ शिफ्ट की के तौर पे भी यूज़ कर सकते हो, वो आपको इमीडिएटली चेंज करने में, आगे या पीछे ले जाने में हेल्प करेगी। अभी इसको हम सेट कर देंगे 100 पे। फिर से एक बार SV press करने से ये सेट हो जाएगा पर 110 SV यानी कि set value. सेट की को प्रेस करेंगे तो ये set value प्रेस हो गई, प्रेजेंट वैल्यू यानी कि प्रेजेंट रूम टेम्परेचर। अभी इसको हमें autotune मोड में डालना है, PID mode में autotune सेट करना है। सो एट that time हम लोग ये डाउन एरो की को कुछ सेकंड्स के लिए प्रेस करके रखेंगे। इमीडिएटली ये ब्लिंक होना स्टार्ट होगा। जैसे ये ब्लिंक होना स्टार्ट होता है उसका मतलब कि आपका Instruments autotune मोड में चला गया है। दोनों वैल्यू इक्वल हो जाएगी, उसका मतलब कि ये autotune मोड, इसका autotune कंप्लीट हो चुका।